प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने स्नौकलिंग की है इस वक्त की बड़ी खबर प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जो की लक्षद वीप के दोरे पर गए है वहाँ उन्होंने स्नौकलिंग की है इसमें समंदर के अंदर जो समंदर का एको सिस्टम होता है उसमें डुपकी लगा करके अंदर का नजारा लिया जाता है और इसे स्नॉकलिंग कहते हैं प्रदान मंतरी नरेंद्र मोदी के स्नॉकलिंग की तस्वीरे सामने आई हैं आप देख सकते हैं किस तरह से पीम पूरी तरह से जो गेर होता है स्नॉकलिंग गेर वो पहनते हुए दिख रहे हैं और प्रदानमंत्री मोधी ने खुद अपने लक्षद्वीप दौरे की तस्वीर ट्वीट की है एक्स के जरिए उन्होंने ये जानकारी दिये किस तरह से समंधर में उन्होंने स्नौकलिंग की है लक्षद्वीप के दौरे पर प्रदानमंत्री नरेंद्र मोधी ने एक और जहां कई योजनाओं की शुरुवात की और दूसरी और समंधर का भी उन्होंने लुद्फ फुटाया है स्नौकलिंग की है और समंधर के इलाके में जाने वाले लोगों के लिए ये बड़ा आकर्शन होता है जिसमें समंधर के अंदर के जो वनजीव होते हैं जो पौधे होते हैं उनका नजारा लिया जा सकता है इसके लिए काफी तयारी करनी होती है और प्रधान मंतरी नरेंद्र मोधी ने भी स्नौकलिंग की है जिसकी तस्वीरे हम आपको दिखा रहे हैं पीएम मोधी ने खुद ये तस्वीरें जारी की हैं इसमें पीएम समंदर के किनारे बैठे हुए भी नजर आ रहे हैं वॉक करते हुए दिख रहे हैं और स्नौकलिंग करते हुए भी उन्होंने अपनी तस्वीरें जारी की हैं लक्षदीप भारत के दक्षणी तटका बेहत खुबसूरा तिलाका और यहां पर कल प्रधान मंतरी नरेंदर मोधी ने कई योजनाओं की शुरुवात की थी और साथ-साथ अब उन्होंने सोशल मीडिया पर प्रधान मंतरी जो की हमेशा भारत के जो दर्शनीय स्थल हैं उनकी ब्रेंडिंग करते रहें और लक्षदीप की जो तस्वीरें जारी की हैं पीम ने उसके साथ-साथ यह भी कहा है कि यह बहुत खुबसूरत इलाका है और लोगों को यहां जाना चाहिए क्योंकि यहां ब सोशल मीडिया साइट एक्सपर तस्वीर जारी की और लोगों से लक्षद्वीप घूमने जाने की अपील की है पीम यह कहते रहे हैं कि टूरिजम के जरीए भारत को काफी फाइदा हो सकता है और जो भारत में खुबसूरत स्थल है वो विदेशों से भी कहीं बेहतर है और लक्षद्वीप की ब्रैंडिंग में पीम ने कुछ इसी तरह से की है खुद अपने स्नौकलिंग की तस्वीरें जारी की है और जनता से जो सैलानी है उन्हें लक्षद्वीप आने की का नियोता दिया है उन्होंने और कहा है कि यह बेहत खुबसूरत जगा है